बॉलिवुद फिल्म अजहर अजहर और संगीता की लवस्तोरी के एर्ग गिर्धी घुमती है लेकिन आप तो जानते ही होंगे कि अजहर संगीता की जिन्दगी में पहले मर्ग नहीं है संगीता का नाम कई और लोगों के साथ भी जुर चुका है और उनका सबसे चर्चित अथेर था बॉलिवुद के सुपरश्टार सल्मान खान के साथ संगीता बिजलानी और सल्मान खान का रिष्टा बहुत सीरियस था संगीता सल्मान की जिंदगी की पहली महिला है जिसके साथ उनकी शादी ठिक्स हो गई थी जी हां सल्मान खान और संगीता बिजलानी शादी करने वाले थे लेकिन अचानक दोनों का ब्रेक अप हो गया सल्मान और संगीता का रिष्टा उस जमाने में बड़ा मशहूर हुआ करता था दोनों ने फिल्मों में एक साथ काम किया है जहां सल्मान खान, बॉलीवुद के जाने माने स्क्रिप्ट राइटर सलीम खान के बेते होने की वजह से मशहूर थे वहीं दूसरी तरफ संगीता भी मिस इंडिया थी और एक जानी मानी मौदल भी हुआ करती थी संगीता जब सल्मान को मिली तो उनका हाल ही में एक ड्रेक हुआ था और इसलिए वो काफी अपसित थी ऐसे में सल्मान ने उन्हें अपना कंधा दिया और धीरे धीरे दोनों करीब आगे दोनों एक दूसरी से इतना प्यार करने लगे कि शादी का फैसला कर लिया सल्मान के घर पर भी संगीता सबको पसंद थी जासिम खान की बुद्ध गाश बीरिंग सल्मान में इस बात का खुलासा किया गया है कि सल्मान खान और संगीता की शादी 27 मई 1994 तो तै की गई थी शादी के कार्ब्स भी बत चुके थे लेकिन फिर ऐसा कुछ हो गया कि ये रिष्टा तूप गया मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सल्मान खान एक्त्रे सोमी अली के करीब आने लगे थे सोमी, सल्मान को बहुत पसंद करती थी और शादी करना चाहती थी संगीता से सल्मान की बेवफाई देखी नहीं गई और उन्होंने रिष्टा खत्म करना ही सही समझा संगीता ने सल्मान से शादी करने से इनकार कर दिया और बाद में एक इंतर्व्यू कहा कि सल्मान शादी करने के लायक नहीं है सल्मान ने करण जोहर के शो कौफी विद करण में भी कहा था कि उनकी शादी होने वाली थी लेकिन उनकी होने वाली एक त्रेस पत्नी ने उन्हें चीट करते हुए पकर लिया था सल्मान से अलग होने के बाद संगीता को सचा प्यार अजहरुदीन में दिखा और फिर दोनोंने शादी कर ली लेकिन सालों बाद दोनोंने 2010 में तलाग ले लिया